हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जिसमें हम पढ़ रहे हैं मध्य प्रदेश के सामान्य अध्ययन को, जो मध्य प्रदेश की लोक सेवा आयोग एवं राज्य की अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी होगा। यह जो मध्य प्रदेश का सामान्य अध्ययन है, इसका जो महेश कुमार बर्णवाल की जो बुक है, मध्य प्रदेश की एक समग्र अध्ययन पर आधारित है। इसी के संदर्भ में इस किताब को कंप्लीट कर रहे हैं, जिसमें आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम राजनीतिक व्यवस्था के संदर्भ में पढ़ेंगे कि मध्य प्रदेश की क्या राजनीतिक व्यवस्था है। इस सब के बारे में फुल डिटेल में चर्चा करेंगे कि राजनीतिक व्यवस्था से रिलेटेड क्या क्या इम्पोर्टेंट पॉइंट है और क्या क्या इसमें आया है। तो इनके टॉपिक को सबसे पहले देख लेते हैं कि सबसे पहले इनके टॉपिक में आता है कि प्राचीन मध्य प्रदेश की राजनीतिक स्थिति के बारे में पढ़ेंगे। जो मध्य प्रदेश के वर्तमान में जो वर्तमान मध्य प्रदेश का राज्य का गठन हुआ उसके बारे में और उसके भाग का, खा, गा, घा के सभी के बारे में पढ़ेंगे। भोपाल राज्य की स्थापना कैसे हुई उसके संदर्भ में पढ़ेंगे। राज्य की विधायिका के बारे में पढ़ेंगे और राज्य की विधायिका का विकास किस तरीके से हुआ, जिसमें विधानमंडल में कौन कौन है, कि राज्यपाल के बारे में, विधानसभा के बारे में, राज्यपाल की शक्तियों, कार्यकारी शक्तियों, इन राज्यपाल की जितनी भी प्रकार की शक्तियाँ उन सब के बारे में पढ़ेंगे और मध्य प्रदेश में राज्यपाल की सूची को भी देखेंगे। इसी के साथ ही विधानसभा में विधानसभा का कार्यकाल, विधानसभा के अध्यक्ष, प्रोटेम स्पीकर, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। मुख्यमंत्री व मंत्रिपरिषद में पढ़ेंगे, मुख्यमंत्री के कार्यों को देखेंगे, नेता प्रतिपक्ष के बारे में पढ़ेंगे, मध्य प्रदेश की न्यायपालिका, मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव और संभाग कितने संभागों में कितने जिले शामिल हैं उन सब के बारे में भी पढ़ेंगे। मध्य प्रदेश के पुलिस प्रशासन के बारे में, मध्य प्रदेश के पुलिस प्रशिक्षण संस्थान के बारे में, मध्य प्रदेश के स्थानीय स्वशासन के संदर्भ में कि मध्य प्रदेश का स्थानीय स्वशासन, नगरीय प्रशासन के बारे में पढ़ेंगे। इसी के साथ ही मध्य प्रदेश के कुछ आयोग जैसे राज्य निर्वाचन आयोग, मानवाधिकार आयोग, राज्य का महाधिवक्ता, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति आयोग, मध्य प्रदेश का राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग, राज्य अल्पसंख्यक आयोग, मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड के बारे में, राज्य सूचना आयोग, राज्य महिला आयोग, महालेखाकार, राज्य आर्थिक अपराध अन्वेषण ब्यूरो, राज्य प्रशासनिक अधिकरण, मध्य प्रदेश के लोक आयुक्त, मध्य प्रदेश के राज्य सतर्कता आयोग, मध्य प्रदेश में लोक सेवा आयोग, R C C V P Naroha प्रशासनिक एवं प्रबंधकीय अकादमी के बारे में पढ़ेंगे। मध्य प्रदेश राज्य योजना आयोग, राज्य वित्त आयोग, जिला योजना समिति के साथ साथ संजय गांधी युवा नेतृत्व एवं ग्रामीण विकास प्रशिक्षण संस्थान के बारे में पढ़ेंगे। इसी के साथ ही इन सब टॉपिक की विस्तृत में चर्चा करेंगे और उसके बाद इसके रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, जिस जो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी मददगार रहेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पहले टॉपिक के साथ, जिसमें पहला टॉपिक आता है प्राचीन मध्य प्रदेश में राजनीतिक स्थिति के बारे में, कि मध्य प्रदेश का जो प्राचीन मध्य प्रदेश में भारत मध्य प्रदेश की राजनीतिक स्थिति क्या रही इसके बारे में पढ़ते हैं।
पढ़ते हैं कि सबसे पहले मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में प्राचीन काल से ही एक सशक्त राजनीतिक एवं प्रशासनिक इकाई के अधीन रहा है। तो मध्य प्रदेश का क्या संदर्भ रहा है कि यह एक सशक्त राजनीतिक एवं प्रशासनिक इकाई के अधीन रहा, जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व से संपूर्ण उत्तर भारत की राजनीतिक प्रशासनिक दृष्टि से सोलह बृहत इकाइयों में विभाजित था, जिन्हें महाजनपद कहा जाता। जिसे महाजनपदों में मध्य प्रदेश की चेदी और वर्तमान में मध्य प्रदेश की भौगोलिक चेदी और अवंती जो मध्य प्रदेश की भौगोलिक सीमाओं में अवस्थित है। तो मध्य प्रदेश का जो शुरुआती काल है वह प्राचीन काल से एक सशक्त एक राजनीतिक प्रशासनिक इकाई के अधीन रहा, जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में संपूर्ण उत्तर भारत के राजनीतिक एवं प्रशासनिक दृष्टि से सोलह बृहद इकाइयों में विभाजित था, जिन्हें महाजनपद काल कहा जाता है। इन महाजनपद कालों में से अवंती और चेदी जो वर्तमान मध्य प्रदेश की भौगोलिक सीमाओं में स्थित है, यह इसकी प्राचीन काल के संदर्भ में। अब आता है इसमें शिशुनाग शिशुनाग एवं नंदवंश के अंतर्गत अवधि जो थी, शिशुनाग और नंदवंश के अंतर्गत जो अवधि भाषा थी उसके संदर्भ में उसका जो था अब शिशुनाग एवं नंदवंश के अंतर्गत अवधि अवंती मगध साम्राज्य का भाग था। अवंती कहाँ का राज्य का साम्राज्य था? मगध साम्राज्य का था। और मगध पर मौर्यों का शासनकाल में मौर्यों के शासनकाल में अवंती मगध के पश्चिम प्रांत में एक महत्वपूर्ण राजनीतिक इकाई बनी, जिसकी राजधानी उज्जैनी जो कि वर्तमान में उज्जैन थी। मगध पर बिंदुसार के शासनकाल में अशोक अवंती का प्रांतपाल बना और मध्यकाल में मध्य प्रदेश स्वतंत्र मुस्लिम सल्तनत मालवा, फारूकी शासन निमाड़ और गोंड शासन गढ़मंडला के प्रशासनिक केंद्र के रूप में स्थापित किया गया। इसके संदर्भ में इसके कुछ प्रमुख पॉइंट हैं। अब जानते हैं कि सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के अंतर्गत बघेलों, बुंदेलों, सिंधिया, होलकर आदि ने अनेक राजनीतिक शक्तियों के अधीन मध्य प्रदेश के मध्य भारत की एक प्रशासनिक इकाई के रूप में उभरा, जिसे राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। तो इसके संदर्भ में इसके तीन फेज को देखा, जिसमें पहला फेज आता है कि जो मध्य प्रदेश के प्राचीन काल में एक सशक्त राजनीतिक और प्रशासनिक इकाई के अधीन रहा, उसमें महाजनपद काल के संदर्भ में जिसमें मध्य प्रदेश के दो स्थान चेदी और अवंती आते हैं। अवंती जो राज्य था वह शिशुनाग एवं शिशुनाग एवं नंद वंश के अंतर्गत अवंती मगध साम्राज्य का भाग था। और इसी के साथ ही उज्जैनी जो था, उज्जैनी इसकी राजधानी थी जो राजनीतिक इकाई के रूप में उभरा। और इसी के साथ ही जो इसका बिंदुसार के शासनकाल में अशोक को अवंती का प्रांतपाल बनाया गया था। और मध्यकाल में मध्य प्रदेश स्वतंत्र मुस्लिम सल्तनत, फारूकी शासन, गोंड शासन के प्रशासनिक केंद्र के रूप में स्थापित किया गया था। और जब सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी के अंतर्गत देखते हैं तो बघेलों, बुंदेलों, सिंधिया और होलकर के आदि ने राजनीतिक शक्तियों के अधीन मध्य प्रदेश मध्य भारत की एक प्रशासनिक इकाई के रूप में उभरा, जिसे राज्य का दर्जा प्राप्त था।
तो इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट है प्राचीन मध्य प्रदेश की राजनीतिक स्थिति को लेकर। आप जानते हैं मध्य प्रदेश की जो वर्तमान राज्य का गठन हुआ, वर्तमान मध्य प्रदेश के गठन के संदर्भ में किस तरीके से प्रक्रिया रही, इस सब के बारे में जानते हैं कि ब्रिटिश शासन के दौरान अठारह सौ तिरपन ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा नागपुर में अपने अधीन करके मध्य प्रदेश के दक्षिणी पूर्वी भाग पर अधिकार कर लिया था। ब्रिटिश सरकार ने प्रशासनिक प्रभाग के रूप में 2 नवंबर अठारह सौ इकसठ को सेंट्रल प्रोविजन तथा 24 अक्टूबर 1936 को बरार प्रांत का गठन किया हुआ था। कौन कौन सी डेट है कि सबसे पहले ब्रिटिश शासन के दौरान 11 दिसंबर अठारह सौ तिरपन में अंग्रेजों द्वारा नागपुर को अपने अधीन करके मध्य प्रदेश के दक्षिण पूर्वी भाग पर अधिकार कर लिया। कब कर लिया? 11 दिसंबर अठारह सौ तिरपन को। इसी के साथ ही ब्रिटिश सरकार ने प्रशासनिक प्रभाग में 2 नवंबर अठारह सौ इकसठ को सेंट्रल प्रोविजंस तथा 24 अक्टूबर 1936 को बरार प्रांत का गठन किया हुआ था। तो इसके संदर्भ में कौन कौन से प्रमुख पॉइंट है? पहला तो ये कि यह बरार प्रांत का गठन किया गया और सेंट्रल प्रोविजंस का गठन किया गया। अब जानते हैं स्वतंत्रता पूर्व मध्य प्रदेश में कौन कौन सी एजेंसी थी। एक थी सेंट्रल इंडिया एजेंसी और सेंट्रल प्रोविजंस या बरार में विभाजित थी, जिसका जो जिसका आ, जिसका प्रशासनिक केंद्र नागपुर था और इसके अंतर्गत भोपाल स्वतंत्र राज्य था। यानी जो इसका प्रशासनिक केंद्र था वो नागपुर था तथा उसका जो अतिरिक्त केंद्र था वह स्वतंत्र राज्य था, वह भोपाल था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात मध्य प्रदेश में सेंट्रल प्रोविजंस एवं बरार मध्य भारत, विंध्य प्रदेश और भोपाल राज्य भाग का खा गा के राज्यों को विभक्त किया गया। इसके संदर्भ में इसके प्रमुख पॉइंट है। अब जानते हैं कि भाग का और भाग खा और भाग गा में कौन कौन को विभाजित किया गया, इसके अंतर्गत कौन कौन सी रियासतें आई, कौन कौन सी रियासतों को शामिल किया गया, इनके सबके बारे में जानते हैं। तो भाग का के अंतर्गत सेंट्रल प्रोविजंस बरार, महाकौशल और दक्षिण छत्तीसगढ़ के भाग का को सम्मिलित किया गया, जिसमें संयुक्त रूप से राजधानी नागपुर थी। प्रशासनिक दृष्टि से इसे पांच संभागों में विभाजित किया जाता है, जिसके अंतर्गत बाईस जिले आते हैं। इसमें मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल और गवर्नर ई राघवेंद्र राव थे, जो तत्कालीन सेंट्रल प्रोविजंस के जो तत्कालीन सेंट्रल प्रोविजंस की एकमात्र रियासत मकड़ाई या जो हरदा मध्य प्रदेश वर्तमान में स्थित है, यहाँ पर वह स्थित थे। अब जानते हैं कि सेंट्रल प्रोविजंस एंड बरार की शिकायतों में कौन रियासतों में कौन कौन सी आती है, जैसे बस्तर, चांग भरवार, दुई खेदान, जसपुर, कांकेर, कवर्धा, खैरागढ़, कोरिया, राजनांदगांव, राजगढ़, सक्ती, सारंगढ़, सारंगढ़, सरगुजा, उदयपुर, इसके अंतर्गत चौदह रियासतें शामिल थी। अब जानते हैं इसके भाग खा राज्य के अंतर्गत कि इसके अंतर्गत कौन कौन सी आती। मध्य भारत को 28 मई 1948 को भाग खा में सम्मिलित किया गया था और इसे मालवा यूनियन के रूप में जाना जाता है।
जिसकी शीतकालीन राजधानी ग्वालियर और ग्रीष्मकालीन राजधानी इंदौर हुआ करती थी। इसके अंतर्गत इसकी 26 रियायतें रियासतें सम्मिलित थीं, जिसमें प्रशासनिक दृष्टि से इसे 16 जिलों में विभाजित किया जाता था। 26 रियासतें थी जिसे 16 जिलों में विभाजित किया जाता था और मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री लीलाधर जोशी थे जो और प्रथम राज्यपाल तखतमल जैन थे। तो मध्य प्रदेश में जब 26 रियासतें सम्मिलित थी और प्रशासनिक 16 प्रशासनिक जिलों में विभाजित था, उस टाइम पे मध्य प्रदेश मध्य भारत के प्रथम मुख्यमंत्री लीलाधर जोशी रहे और प्रथम राज्यपाल तखतमल जैन थे इसके संदर्भ में। आप जानते हैं मध्य भारत के रियासतों के बारे में, जिसमें रियासतें कौन कौन सी हैं। मध्य भारत की रियासतों में आती हैं, जिसमें पहली आती है अलीराजपुर, फिर आती है बड़वानी, देवास, देवास देवास आती है, देवास इसमें सीनियर और जूनियर के नाम से है। धार, ग्वालियर, रतलाम, इंदौर, जावरा, सैलाना, सीतामऊ, कठीवाड़ा, नरसिंहगढ़, मोहम्मदगढ़, कालाखर, झाबुआ, जमनिया, खनियादाना, जोबट, कुरवाई, पिपलौदा, पठारी, राजगढ़, खिलचीपुर, नीमखेड़ा, दतिया इसके अंतर्गत इसकी प्रमुख भाग बी के अंतर्गत प्रमुख रियासतें। अब आता है भाग खा के, भाग गा के अंतर्गत कौन कौन से राज्य आते हैं और उनकी रियासतों के बारे में जानते हैं। भाग गा के अंतर्गत राज्यों में आता है बघेलखंड और बुंदेलखंड की रियासतें, जो बारह मार्च 1948 को विंध्य प्रदेश का गठन इन दोनों रियासतों को मिलाकर किया गया और 4 अप्रैल 1948 को इनमें 35 रियासतों को शामिल किया गया और 1 जनवरी 1950 को भाग गा के राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ, जो 2 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में पंडित शंभुनाथ शुक्ला को विंध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया। तो कब बनाया गया, इसका प्रारंभिक काल कब का माना जाता है कि जब बघेलखंड और बुंदेलखंड रियासत को मिलाया गया तो 12 मार्च 1948 को विंध्य प्रदेश का गठन किया गया और जो भाग गा रियासत के अंतर्गत आता है, जिसे 4 अप्रैल 1948 को इसमें टोटल 35 रियासतों को सम्मिलित किया गया और 1 जनवरी 1950 को भाग गा के राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ और 2 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को पंडित शंभुनाथ शुक्ला को विंध्य प्रदेश को मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया। इसके संदर्भ में इसका प्रमुख पॉइंट है। अब जानते हैं कि विंध्य प्रदेश की जो रियासतें थी उन रियासतों के बारे में, इसमें जो कुल टोटल रियासतें हैं विंध्य प्रदेश में रीवा, बड़ौदा, छतरपुर, रीवा, बड़ौदा, छतरपुर, दतिया, नागौद, अजयगढ़, बिजावर, चरखापुर, मैहर, नेगा नैगावन, पहाड़ा, भैंसुदा, नौगांव, ओरछा, पन्ना, गौरीहार, जासू, कोठी, बिजना, सोहावल, लुगासी, गरौली, बेहात, खनिया धना, तराबू, समथर, बेरी, टोरी फतेहपुर, रोबाई, पहाड़ी, जिंगनी, बावनी, बांका, सरीला, अलीपुर, कामता, राजोला, पालदू, नयागांव, धुराई, दुखाई, गौरी गौरीहर इसके अंतर्गत इसकी प्रमुख रियासतें।
अब आता है सबसे पहले भोपाल राज्य के बारे में जानते हैं कि भोपाल राज्य की स्थापना के संदर्भ में कि भोपाल राज्य स्वतंत्रता के पश्चात वर्ष उन्नीस सौ उनचास तक भोपाल एक स्वतंत्र राज्य रहा, जिसके शासक जो थे नवाब हमीद हमीद उल्लाह थे, खान थे, जो 1 जून उन्नीस सौ उनचास को भोपाल को भाग गा में सम्मिलित किया गया और इसे प्रशासनिक दृष्टि से भोपाल और सीहोर जिलों में विभाजित किया गया, जिसके अंतर्गत चौदह तहसीलें आती थी, जिसे उन्नीस सौ बावन में शंकर दयाल शर्मा इसके मुख्यमंत्री, भोपाल राज्य के मुख्यमंत्री शंकर दयाल शर्मा को बनाया गया। और वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में भाषाई आधार पर मध्य प्रदेश का पुनर्गठन किया गया, जिसके अंतर्गत राज्य पुनर्गठन आयोग की अनुशंसा पर मध्य प्रदेश के दक्षिण में स्थित मराठी भाषी क्षेत्र विदर्भ और नागपुर महाराष्ट्र में सम्मिलित किए गए। इसके संदर्भ में अब आता है प्रदेश में पुनर्गठन के समय तीन महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए, जिसके अंतर्गत पहला आता है कि मध्य प्रांत के अंतर्गत हिंदी भाषी क्षेत्रों में मध्य प्रदेश को रखा गया, परंतु महाकौशल में अकोला, अमरावती, बुल्डाना, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, चांदा, भंडारा क्षेत्रों को महाराष्ट्र में सम्मिलित किया गया। इसके बाद मध्य भारत में विनिमय के अंतर्गत कोटा जिले में तहसील सिरोंज को विदिशा, मंदसौर जिले में तहसील भानपुरा में सुनील टप्पा को राजस्थान के कोटा जिले में सम्मिलित किया गया। विंध्य प्रदेश तथा भोपाल अर्थात भाग खा गा को मध्य प्रदेश को यथावत इसके अंतर्गत रखा गया। अब आता है कि मध्य प्रदेश के राज्य के निर्माण और पुनर्गठन के संदर्भ में सबसे पहले प्राचीन काल में जो आता है वह अवंती और चेदी महाजनपदों के रूप में रहा। मध्यकाल में स्वतंत्र मुस्लिम सल्तनत, फारूकी शासन, गोंड वंश के अधीन प्रशासनिक इकाई और आधुनिक काल में देखते हैं वर्ष अठारह सौ तिरपन के अंतर्गत central India agency, central province एवं बरार। फिर दूसरा आता है कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भाग का खा गा तथा स्वतंत्र राज्य भोपाल के रूप में और वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश के कुल क्षेत्रों में राजस्थान को तथा मराठी क्षेत्रों में महाराष्ट्र को स्थानांतरित किया गया और एक नवंबर दो हज़ार को मध्य प्रदेश के छत्तीसगढ़ पृथक हुआ तथा राज्य का वर्तमान स्वरूप अस्तित्व में आया। तो इसके संदर्भ में मध्य प्रदेश राज्य के निर्माण और पुनर्गठन के संदर्भ में एक एक पूरा ओवरव्यू है। अब आता है कि वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश के गठन के समय आठ संभाग और तैंतालीस जिले सम्मिलित थे, जिनमें मध्य प्रदेश की राजनीतिक सीमाओं को सबसे अंतिम निर्धारण एवं पुनर्गठन एक नवंबर दो हज़ार को हुआ और जब प्रदेश में दक्षिण पूर्वी भाग के तीन संभागों में एवं सोलह जिलों को पृथक करके छत्तीसगढ़ नामक नई राज्य का निर्माण किया गया। तो इसमें कितने संभाग थे? आठ संभाग और तैंतालीस जिले थे जो पहले उन्नीस सौ छप्पन में थे। और जब मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ दो हज़ार एक नवंबर दो हज़ार को, तब इसके तीन संभागों एवं सोलह जिलों को पृथक करके एक नया जिला मध्य प्रदेश का से अलग होकर नया जिला छत्तीसगढ़ को बनाया गया। अब आता है कि राज्य सरकारों एवं उनकी कार्यप्रणाली का वर्णन संविधान के भाग गा, भाग खा गा छः के में अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस के अंतर्गत दिया गया है। कितने अंतर्गत दिया गया है? अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस के अंतर्गत दिया गया है। अब आता है कि हम जानते हैं, अब पढ़ते हैं इसके मध्य प्रदेश के शासन व्यवस्था के बारे में कि मध्य प्रदेश की शासन व्यवस्था किस तरीके से है। मध्य प्रदेश की शासन व्यवस्था में देखें कि भारतीय संविधान के में केंद्र के साथ साथ राज्यों में भी संसदीय शासन व्यवस्था का प्रावधान किया गया। इसलिए केंद्र सरकार के समान राज्यों में भी शक्तियों का विभाजन शासन के विभिन्न अंगों के मध्य किया जाता है और मध्य प्रदेश में शासन व्यवस्था की राजनीतिक विभाजन को निम्नवत देख सकते हैं। अब देखते हैं मध्य प्रदेश का जो शासन व्यवस्था है उसमें जो शासन व्यवस्था के अंगों के बारे में देखते हैं कि इसका शासन व्यवस्था किस तरीके से है। मध्य प्रदेश की शासन व्यवस्था में सबसे पहले आती है राज्य विधायिका, दूसरा आता है राज्य कार्यपालिका, फिर आती है राज्य की न्यायपालिका, स्थानीय स्वशासन और संसद में प्रतिनिधित्व के राज्यों के प्रतिनिधित्व के संदर्भ। राज्य की विधायिका के संदर्भ में आता है राज्यपाल और विधानसभा आती है और राज्य की कार्यपालिका के अंतर्गत मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, प्रशासनिक अधिकारी आते हैं और राज्य की और न्यायपालिका के अंतर्गत उच्च न्यायालय और अधीनस्थ न्यायालय आता है। वह स्थानीय निकाय के अंतर्गत पंचायती राज और नगरीय स्वशासन आता है और संसद में राज्य के प्रतिनिधित्व के अंतर्गत लोकसभा में और राज्यसभा में इसके प्रतिनिधित्व को देखते हैं। तो इन्हीं सबके भारत जो मध्य प्रदेश की शासन व्यवस्था के प्रमुख अंग हैं, इनका एक एक करके विस्तृत में ब्यौरा देखेंगे कि सबसे पहले तो राज्य की विधायिका के संदर्भ में देखेंगे, जिसमें राज्य की विधायिका का विकास, सदस्यों की संख्या के बारे में जानेंगे। फिर राज्यपाल के संदर्भ में कि राज्यपाल के पद के लिए क्या अर्हताएं अर्हताएं होती हैं, इसके शपथ से रिलेटेड वेतन भत्ते, विशेष अधिकार, शक्तियों के बारे में पढ़ेंगे। इसी तरीके से क्रमानुसार इन सब एक एक टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले टॉपिक के साथ, जिसमें अंतर्गत हमारा पहला टॉपिक आता है राज्य विधायिका के बारे में। राज्य विधायिका को भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से एक सौ सतहत्तर में राज्य विधायिका के संबंधित प्रावधान किया गया। मध्य प्रदेश में एक सदनात्मक राज्य विधायिका जिसे विधानसभा कहा जाता है, मतलब एक सदनीय विधायिका मध्य प्रदेश में एक सदनात्मक राज्य विधायिका है। और जो राज्य विधायिका है वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से एक सौ सतहत्तर के अंतर्गत आती है। अब आता है कि राज्य में विधायिका के विकास के बारे में विकास क्रम को जानते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश की स्थापना के पश्चात वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में विधानसभा का गठन किया गया।
इस विधानसभा में सदस्यों की संख्या दो सौ अट्ठासी थी, जिसमें तैंतालीस सीटें अनुसूचित जाति, चौवन सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित की गई थी। तो इसमें क्या स्थापना के संदर्भ में है कि मध्य प्रदेश की जो स्थापना हुई वह उन्नीस सौ छप्पन में हुई जैसे और उन्नीस सौ सत्तावन में विधानसभा का गठन किया गया। इसमें विधानसभा में सदस्यों की संख्या दो सौ अट्ठासी थी और जिसे तैंतालीस सीटों में अनुसूचित जाति और चौवन सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित की गई थी। अब आता है उन्नीस सौ छिहत्तर का समय, जिस समय पर विधानसभा सदस्यों की संख्या दो सौ छियानवे हुई तथा इसे उन्नीस सौ निन्यानवे में तीन सौ बीस हो गई। वर्ष दो हज़ार में मध्य प्रदेश के विभाजन एवं छत्तीसगढ़ के निर्माण के पश्चात मध्य प्रदेश विधानसभा में सीटों की संख्या दो सौ तीस रह गई, जिसमें एक सौ अड़तालीस सदस्य सामान्य क्षेत्रों से, पैंतीस सदस्य अनुसूचित जातियों से और सैंतालीस सदस्य अनुसूचित जनजाति के क्षेत्र से और निर्वाचित होते थे। और इसके अतिरिक्त अनुच्छेद तीन सौ तैंतीस के अंतर्गत एंग्लो इंडियन समुदाय के एक सदस्य को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता था। अब आता है मध्य प्रदेश में विधानसभा के सदस्य संख्या के बारे में जानते हैं कि उन्नीस सौ सत्तावन में कितनी थी, उन्नीस सौ छिहत्तर में, निन्यानवे में और दो हज़ार के बारे में देखते हैं। जो इसके तीन फेज के अंतर्गत इसको विभाजित किया गया है। चार फेज हैं, जिसमें पहला जो उन्नीस सौ सत्तावन के अंतर्गत का क्षेत्र आता है, जिसमें निर्वाचित और मनोनीत सदस्यों की संख्या अड़तालीस थी, जिसमें आरक्षित पद एससी के तैंतालीस और एसटी के चौवन रहे थे। फिर आता है उन्नीस सौ छिहत्तर में इसकी दो सौ छियानवे और निर्वाचित और मनोनीत सदस्यों की संख्या हो गई। उन्नीस सौ निन्यानवे में तीन सौ बीस हो गई और वर्तमान में दो हज़ार के बाद से जो वर्तमान तक है, अभी प्रेजेंट में विधान निर्वाचित और मनोनीत सदस्यों की संख्या दो सौ तीस है, जिसमें एक एंग्लो इंडियन है और दो सौ तीस इसमें निर्वाचित सदस्य है। और इसमें पैंतीस सदस्य अनुसूचित जनजाति से आरक्षित है और सैंतालीस सदस्यों को अनुसूचित जनजाति में आरक्षित किया गया है। अब आता है, अब जानते हैं राज्य की विधायिका, जो राज्य के विधानमंडल के बारे में, जो विधानमंडल जो है वह राज्यपाल और विधानसभा से मिलकर बना होता है। जो राज्य का जो संसद होती है, जिस तरीके से संसद होती है उसी तरीके से राज्य का विधानमंडल होता है। संसद में वह राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा तीनों से मिलकर बना होता है। और यहाँ पर राज्य विधानमंडल में राज्यपाल और विधानसभा है, क्योंकि मध्य प्रदेश में एक सदनात्मक राज्य विधायिका है, तो इस कारण यहाँ पर विधानसभा ही होगा, विधान परिषद नहीं होगा। और यहाँ राज्यपाल और विधानसभा को राज्य विधानमंडल का एक अभिन्न अंग के रूप में जाना जाता है। अब आता है हमारा राज्यपाल के संदर्भ में कि राज्यपाल को भारतीय संविधान के भाग छः में अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंतर्गत यह प्रावधान है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा। राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रभाव प्रमुख होता है और सातवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन द्वारा यह प्रावधान किया गया था कि राज्यपाल एक ही समय में दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। तो राज्यपाल जो है वह भारतीय संविधान के भाग छः के अंतर्गत अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंतर्गत प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा और राज्यपाल राज्य का एक संवैधानिक प्रमुख होगा।
जिसे सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के अंतर्गत यह प्रावधान दिया गया था कि राज्यपाल एक ही समय में दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। अब आता है कि राज्यपाल राज्य का प्रथम नागरिक होता है। राज्यपाल जो होता है वह राज्य का प्रथम नागरिक होता है और अनुच्छेद एक सौ चौवन के अंतर्गत चौवन के अनुसार राज्यपाल राज्य का प्रमुख होने के नाते होने के साथ साथ केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में भी कार्य करता है। वह राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख होता है और अपनी कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग मंत्रियों के नेतृत्व के गठित मंत्रिपरिषद की सलाह से करता है। अब आता है कि अनुच्छेद 155 के अंतर्गत राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 155 के अंतर्गत। और अनुच्छेद 156 के एक क्लॉज का के अंतर्गत राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष निर्धारित किया गया है, किंतु अपना कार्यकाल पूर्ण होने के पूर्ण होने के पूर्व ही राज्यपाल राष्ट्रपति को त्यागपत्र देकर पद त्यागपत्र देकर पद को त्याग कर सकता है, जिसे अनुच्छेद 155 में कहा गया। अब आता है कि राज्यपाल के पद हेतु अर्हताओं के बारे में कि राज्यपाल के पद के लिए क्या अर्हताएं होती हैं। राज्यपाल के पद के लिए अर्हताएं अनुसंविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तावन और अनुच्छेद एक सौ अंठावन के अंतर्गत किसी व्यक्ति के राज्यपाल पद के लिए निम्नलिखित योग्यताएं होनी चाहिए, जिसके अंतर्गत पहला आता है कि वह भारत का नागरिक हो, दूसरा आता है पैंतीस वर्ष के न्यूनतम आयु पूरी कर चुका हो, तीसरा आता है कि वह किसी लाभ के पद पर ना हो और चौथा आता है कि राज्यपाल संसद व विधानसभा या विधानमंडल में किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा। तो यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तावन और एक सौ अंठावन के अंतर्गत राज्यपाल के पद के हेतु अर्हताओं के बारे में दिया गया है, जिसमें वह भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष की न्यूनतम आयु पूर्ण कर चुका हो, वह किसी भी लाभ के पद पर ना हो और राज्यपाल संसद व विधानसभा या विधानमंडल में किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा। इसके संदर्भ में ये प्रमुख पॉइंट है। अब आता है राज्यपाल की शपथ के बारे में कि राज्यपाल की शपथ किसके कौन दिलाता है और राज्यपाल शपथ के समय किस चीज़ की शपथ लेता है। और अनुच्छेद एक सौ उनसठ एक वन फिफ्टी नाइन के अंतर्गत राज्यपाल की शपथ से संबंधित प्रावधान किए गए, जिसमें राज्यपाल संविधान के संरक्षण, रक्षण, सुरक्षा की शपथ राज्य के उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है। तो किसके समक्ष यह शपथ ग्रहण करता है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष। अब आता है कि राज्यपाल के वेतन भत्ते एवं राज्यपाल के वेतन एवं भत्ते के बारे में कि राज्यपाल के वेतन भत्ते एवं अन्य परिलब्धियों का निर्धारण संसद द्वारा विधि बनाकर किया जाता है। सितंबर 2008 में सितंबर 2008 में संसद द्वारा पारित राज्यपाल को परिलब्धियां, वेतन भत्ते, विशेष अधिकार अधिनियम 2008 के अनुसार राज्यपाल का वेतन छत्तीस हजार रुपये से बढ़ाकर एक लाख दस हजार रुपये कर दिया और बजट दो हज़ार अठारह उन्नीस में राज्यपालों का वेतन तीन लाख पचास हजार रुपये करने की घोषणा की गई थी। तो वर्तमान में राज्यपाल का जो वेतन है वह तीन लाख पचास हजार रुपये है।
अब आता है कि राज्यपाल के वेतन और भत्तों की उसकी पदावधि के के दौरान कम नहीं किया जाता है। पदावधि के दौरान कम नहीं किया जा सकता और राज्यपाल के वेतन भत्ते को राज्य की संचित निधि, जिसे अनुच्छेद दो सौ छियासठ के अंतर्गत भारित होते हुए होते हैं और इसलिए विधानसभा को इस पर मतदान का अधिकार नहीं होता है। वह संसद द्वारा निर्धारित सभी प्रकार की उपलब्धियों परिलब्धियों पर अधिकारी होता है। तथा अनुच्छेद एक सौ अंठावन के तीन का के अंतर्गत जब एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है, तब उसे दिया जाने वाला वेतन एवं भत्ता उन राज्यों के मध्य ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाता है जो राज्यपाल द्वारा निर्धारित किया जाता है इसके संदर्भ में। अब आता है राज्यपाल के विशेष अधिकार के संदर्भ में कि जिसे राज्यपाल के विशेष अधिकार के संदर्भ में देखें कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति एवं राज्यपाल के अनेक विशेष अधिकार प्रदान किए गए हैं, जिसमें राज्यपाल अपने पद पर रहते हुए भी अपने द्वारा कार्यों के लिए किसी भी न्यायिक अभियोग के लिए उत्तरदायी नहीं होता है। राज्यपाल के व्यक्तिगत कार्यों के लिए उसके पद धारण के दौरान उसके विरुद्ध केवल सिविल मुकदमा चलाया जा सकता है, परंतु फौजदारी मुकदमा नहीं चलाया जाता है। तो इसके संदर्भ में क्या है कि इसमें संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति एवं राज्यपाल को कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं, जिसमें राज्यपाल अपने पद पर रहते हुए भी अपने द्वारा किए गए कार्यों को किसी भी न्यायिक अभियोग के लिए उत्तरदायी नहीं होता है और राज्यपाल के व्यक्तिगत कार्यों के लिए उसके पद धारण के दौरान उसके विरुद्ध केवल सिविल मुकदमा चलाया जा सकता है और फौजदारी मुकदमा नहीं चलाया जाता है। अब आता है राज्यपाल की कार्यकारी शक्तियों के बारे में, जिसे संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के क्लॉज एक के अंतर्गत राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है तथा मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कर देता है करता है तथा उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाता है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अनुसार राज्यपाल राज्य के प्रशासन और विधायी विषयों से संबंधित कोई भी जानकारी मुख्यमंत्री से मांग सकता है तथा किसी मंत्री द्वारा लिए गए निर्णय के विचार के लिए मंत्रिपरिषद के समक्ष रख सकता है। राज्य में संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने के पश्चात राज्यपाल अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन की अनुशंसा भी कर सकता है। इसके संदर्भ में प्रमुख पॉइंट है। अब आता है राज्य की विधायी शक्तियों के संदर्भ में। राज्य की विधायी शक्तियों में अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के प्रावधानों के अंतर्गत राज्यपाल को राज्य की विधायी सत्ता का अभिन्न अंग होता है तथा अनुच्छेद तीन सौ तैंतीस के प्रावधानों के अनुसार यदि राज्यपाल को यह विश्वास हो जाए कि आंग्ल भारतीय समुदाय का विधानसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो वह आंग्ल भारतीय समुदाय को एक सदस्य को विधानसभा में मनोनीत कर सकता है, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के प्रावधानों के अंतर्गत। अब आता है कि इसमें राज्यपाल राज्यसभा के सत्र को आहूत करता है, सत्रावसान करता है तथा सदन को विघटित कर सकता है, जो अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के अंतर्गत आता है। नई विधानसभा के गठन के पश्चात पहली बैठक में प्रत्येक वर्ष में प्रथम अधिवेशन पर राज्यपाल के अभिभाषण अभिभाषण को आरंभ किया जाता है, जो कि अनुच्छेद एक सौ के अंतर्गत आता है। इसी के साथ ही संविधान के अनुच्छेद 213 के अंतर्गत राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की विधायी शक्ति भी प्रदान की गई है, जो उस समय प्रयोग की जाती है जब राज्य विधानसभा का सत्र न चल रहा हो। और अध्यादेश को स्थायी स्वरूप प्रदान करने हेतु यह आवश्यक होता है कि राज्य विधानसभा पुनः सत्र में आने के छह सप्ताह के अंदर विधि बनाकर उसे स्वीकार करे, अन्यथा छह सप्ताह की अवधि के पश्चात अध्यादेश प्रभावहीन होकर स्वतः ही समाप्त हो जाएगा। इसके संदर्भ में राज्य की कुछ विधायी शक्तियां हैं और राज्य के अतिरिक्त राज्य विधानसभा में यदि सप्ताह छह सप्ताह के अंदर राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश खारिज करने का संकल्प पारित कर देती है तो वह प्रभावहीन हो जाएगा। अब आता है राज्यपाल की वित्तीय शक्तियों के बारे में, जो अनुच्छेद 202 के अंतर्गत है। अनुच्छेद 202 के अंतर्गत राज्यपाल प्रत्येक वित्तीय वर्ष के प्रारंभ में आगामी अनुमान वित्तीय वर्ष के अनुमानित आय व्यय का वार्षिक वित्तीय विवरण या वित्त मंत्री के द्वारा विधानसभा के समक्ष रखता आता है। राज्यपाल की पूर्व सहमति के बिना धन विधेयक को राज्य विधानसभा में प्रस्तुत नहीं किया जाता। राज्यपाल वित्त आयोग और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट को विधानसभा के पटल पर रखवाता है और राज्यपाल ग्राम पंचायतों, नगर पालिकाओं की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए प्रत्येक पाँच वर्ष में राज्य वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 243 आई के अंतर्गत करता है। अब आता है राज्यपाल की न्यायिक शक्तियों के बारे में कि राज्यपाल की न्यायिक शक्तियां जो अनुच्छेद 161 के अंतर्गत दी गई हैं, जिसमें राज्यपाल को राज्य सूची, समवर्ती सूची के विषय पर आधारित कानूनों के अनुसार क्षमादान की शक्तियां प्राप्त हुई हैं। राज्यपाल किसी दोषी व्यक्ति के दंड को कम कर सकता है, दंड की प्रकृति में परिवर्तन कर सकता है। राज्यपाल राज्य के उच्च अधिकारियों जैसे महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति भी करता है। इसके संदर्भ में इसके प्रमुख प्रावधान है। फिर आता है कि राज्यपाल जो होता है वह अनुच्छेद 217 के क्लॉज एक के अंतर्गत राज्यपाल राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के संदर्भ में राष्ट्रपति को परामर्श देता है और अनुच्छेद 233 के अंतर्गत राज्यपाल जिला स्तर पर जिला एवं सत्र न्यायाधीश की नियुक्ति उच्च न्यायालय के परामर्श से करता है और इसी के साथ ही वह अनुच्छेद 234 के अंतर्गत राज्यपाल राज्य न्यायिक आयोग से संबंधित व्यक्तियों की नियुक्ति राज्य के उच्च न्यायालय और राज्य लोक सेवा आयोग के परामर्श से करता है। अब आता है राज्य की विवेकाधीन शक्तियों के बारे में कि राज्यपाल की क्या विवेकाधीन शक्तियां होती हैं। अनुच्छेद 200 के अंतर्गत राज्यपाल राज्य विधानसभा द्वारा पारित किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित कर सकता है। अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन की अनुशंसा कर सकता है और स्पष्ट बहुमत प्राप्त न होने की स्थिति में अथवा गठबंधन दल या बहुमत दल प्राप्त न होने की स्थिति में वह न, न प्राप्त होने की स्थिति में वह इस स्वविवेक मुख्यमंत्री की नियुक्ति कर सकता है। यदि राज्यपाल को यह प्रतीत हो कि विधानसभा में सरकार का बहुमत समाप्त हो गया है तो वह मुख्यमंत्री को बहुमत सिद्ध करने और त्यागपत्र देने के लिए कह सकता है। तथा यदि विधानसभा द्वारा विश्वास प्रस्ताव पारित कर दिया गया है तो मंत्रिपरिषद त्यागपत्र देने को तैयार नहीं है तो राज्यपाल मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र को भंग कर सकती है और राज्यपाल विशेष परिस्थितियों में स्वविवेक से विधानसभा का अधिवेशन भी बुला सकती है या राज्यपाल की विधायकाधीन शक्तियों के अंतर्गत आता है। अब आता है मध्य प्रदेश के राज्यपाल के बारे में, जिसमें राज्यपाल के बारे में देखते हैं कि जो मध्य प्रदेश राज्य के गठन के से अभी तक वर्तमान तक कौन से राज्यपाल हैं उन सब के बारे में विस्तृत में जानते हैं। मध्य प्रदेश के जो प्रथम राज्यपाल रहे वह डॉक्टर पी पट्टाभी सीतारमैया हैं, जिनका कार्यकाल एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से तेरह जून उन्नीस सौ सत्तावन तक का था। फिर दूसरे राज्यपाल आते हैं हरि विनायक पाटस्कर, तीसरे के सी रेड्डी, चौथे आते हैं जस्टिस पी वी दीक्षित जो कि कार्यवाहक रहे। पाँचवें नंबर पर आते हैं के सी रेड्डी, छठवें नंबर पर आते हैं सत्य नारायण सिंह, सातवें नंबर पर आते हैं निरंजन नाथ वांगचू और आठवें नंबर पर आते हैं श्री चेपू चेप्पुदिरा मुथारा। फिर आते हैं नौवें नंबर पर भगवत दयाल शर्मा, जो भगवत दयाल शर्मा। फिर आते हैं justice P B G P Sinha, फिर आते हैं भगवत दयाल शर्मा पुनः जो जो उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ तिरासी में आते हैं। फिर जस्टिस पी बी सिन्हा फिर से कार्यवाहक राज्यपाल बनते हैं। फिर उसके बाद पुनः भगवत दयाल शर्मा को उन्नीस सौ तिरासी से चौरासी के अंतर्गत बनाया जाता है। फिर आते हैं के एम चांडी जो चौदहवें नंबर पर है, फिर कार्यवाहक राष्ट्रपति राज्यपाल जस्टिस एन डी ओझा को बनाया जाता है। फिर श्री के एम चांडी को पुनः राज्यपाल नियुक्त किया जाता है। फिर श्री श्रीमती सरला ग्रेवाल जो उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नब्बे में रही। फिर आती है कुंवर महमूद अली खान। फिर आते हैं मोहम्मद शफ़ी कुरैशी, डॉक्टर भाई महावीर, श्री राम प्रकाश गुप्ता, श्री कृष्ण मोहन सेठ, फिर डॉक्टर बलराम जाखड़, रामेश्वर ठाकुर, राम नरेश यादव, ओम प्रकाश कोहली, श्रीमती आनंदीबेन पटेल, श्री लालजी टंडन। फिर आते हैं आनंदीबेन पटेल पुनः नियुक्त होती है 2020 और 21 में और वर्तमान में मंगू भाई सी पटेल हैं जो कि वर्तमान में अभी तक मुख्य राज्यपाल के पद पर कार्यरत हैं। अब आता है कि राज्यपाल के कुछ विशिष्ट तथ्यों को देखते हैं कि राज्यपाल के संदर्भ में कि इनकी क्या मुख्य इम्पोर्टेंट विशेषताएं हैं। कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया थे, जो प्रथम महिला राज्यपाल श्रीमती सरला ग्रेवाल थी। जो प्रथम राज्यपाल पट्टाभी सीतारमैया रहे, जो 1 नवंबर 1956 से 13 छः उन्नीस सौ सत्तावन तक उनका कार्यकाल रहा। इसी के साथ ही जो मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल सरला ग्रेवाल बनी, वह उनका कार्यकाल इकतीस मार्च से उन्नीस सौ नवासी से 5 फरवरी 1990 तक रहा।
अब आता है कि मध्य प्रदेश की जो दूसरी महिला राज्यपाल बनी, दूसरी महिला राज्यपाल जो आनंदीबेन पटेल थी, वह पहली बार 2018 से 2019 के बीच रही और दूसरी बार 2020 से 2021 तक का उनका कार्यकाल रहा। वर्तमान में मध्य प्रदेश में राज्यपाल में जो मंगूभाई सी पटेल मध्य प्रदेश के प्रमुख राज्यपाल हैं। मध्य प्रदेश में कुल पांच बार कार्यवाहक राज्यपालों की नियुक्ति हो चुकी है और प्रदेश में प्रथम कार्यवाहक जो राज्यपाल बनाए गए थे वह जस्टिस पी वी दीक्षित थे और सत्यनारायण सिन्हा सिन्हा को राज्य में प्रथम राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल बनाया गया था। तो मध्य प्रदेश में कुल कितने बार कितने बार कार्यवाहक राज्यपाल नियुक्त हो चुके हैं? पांच बार, जिसमें प्रथम जो कार्यवाहक राज्यपाल बनाए गए थे वह पी वी दीक्षित थे और फिर उसके बाद सत्यनारायण सिंह मिश्रा को राज्य में राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल वह प्रथम राष्ट्रपति शासन के समय वह राज्यपाल रहे। अब आता है कि मध्य प्रदेश के राज्यपाल श्री कियास सम्मले चेंगराया रेड्डी जो कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री भी रहे और श्री राम नरेश यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं कि जो मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे वह किस देश के या किस राज्य के मुख्यमंत्री रहे। जैसा कि अभी पहले भगवत दयाल शर्मा के बारे में पहले आया हुआ था, अभी प्रेजेंट में देखते हैं कि जो क्यास अम्बेली चेंगराया रेड्डी जो कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री हैं रहे और राम नरेश यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे और इसी के साथ साथ वह मध्य प्रदेश के राज्यपाल पद के पद पर भी सुशोभित रहे। राज्य के राज्यपाल बलराम जाखड़ लोकसभा अध्यक्ष भी रहे। मध्य प्रदेश के राज्यपाल श्री राम प्रकाश गुप्त कार्यकाल के दौरान मुख्यमंत्री कार्यकाल के दौरान इनकी मृत्यु हो गई। मध्य प्रदेश में राज्यपाल के रूप में सर्वाधिक लंबा कार्यकाल श्री हरि विनायक पाटस्कर का रहा और सबसे छोटा कार्यकाल पी वी दीक्षित का था। तो इसमें राज्यपाल से संबंधित कुछ विशिष्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर राज्यपाल से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है, जिस टॉपिक के अंतर्गत हमने राज्यपाल के बारे में पढ़ा, राज्यपाल की शक्तियों अर्हताओं के बारे में पढ़ा, शपथ, विशेषाधिकार, वेतन भत्ते, कार्यकारी शक्तियाँ, विधायी शक्तियाँ, वित्तीय शक्तियाँ, न्यायिक शक्तियाँ और विवेकाधीन शक्तियों के बारे में पढ़ा। अब पढ़ते हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ स्टार्ट करते हैं हमारा विधानसभा के बारे में, जो कि विधानमंडल का अभिन्न अंग है, जो जिसके अंतर्गत राज्यपाल और विधानसभा आते हैं, जिसमें एक टॉपिक को कवर कर लिया है राज्यपाल को। अब हम इसका विधानमंडल का नेक्स्ट टॉपिक विधानसभा को पढ़ते हैं। अब आता है कि विधानसभा में लेजिस्लेटिव असेंबली जिसे कहा जाता है कि संविधान के अनुच्छेद 170 के अनुसार राज्यों में विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 और इसकी न्यूनतम संख्या 60 निर्धारित की गई है। तो अधिकतम संख्या 500, न्यूनतम संख्या 60 है।
राज्य विधानसभा में आवंटित सीटें वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर निर्धारित की गई हैं। तो कब निर्धारित की गई हैं? वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर। जबकि राज्य के अंदर विधानसभा क्षेत्रों का पुनर्गठन वर्ष दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर किया गया। चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार एक के अनुसार राज्य विधानसभा के लिए आवंटित सीटें दो हज़ार छब्बीस के बाद होने वाली पहला पुनः जनगणना के, के पश्चात पुनः निर्धारित की जाएंगी। मध्य प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की जो संख्या है दो सौ तीस है, जिसमें दो सौ बत्तीस अनुच्छेद तीन सौ बत्तीस के अंतर्गत अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए कुल स्थान बयासी निर्धारित किए गए। मध्य प्रदेश की प्रथम विधानसभा का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को किया गया, जिसका विघटन पाँच मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ। इसका पहला और अंतिम अधिवेशन सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को सत्रह से सत्रह जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन के मध्य संपन्न हुआ था और द्वितीय विधानसभा का गठन एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से हुआ, जिसे सात मार्च उन्नीस सौ बासठ में विघटित किया गया था। अब आता है कि विधानसभा के सदस्यों के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए जो विधानसभा का सदस्य बन सकता है। विधानसभा के सदस्यों के लिए सबसे पहले तो वह भारत का नागरिक हो जो पच्चीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, वह पागल या दिवालिया ना हो, वह शासकीय सेवा में ना हो अर्थात किसी भी लाभ के पद पर कार्यरत ना हो तथा संसद द्वारा निर्धारित की गई अन्य अर्हताओं को भी पूरा करता हो। वह विधानसभा के सदस्यों से संबंधित कुछ योग्यता है। अब आता है विधानसभा के कार्यकाल को जानते हैं कि विधानसभा के कार्यकाल के संदर्भ में कि इसमें किस तरीके का विधानसभा का कार्यकाल है। राज्य विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष निर्धारित किया गया और इसकी अवधि एक सौ बहत्तर अनुच्छेद एक सौ बहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रीय आपातकाल के समय एक बार में केवल एक वर्ष के लिए बढ़ाई जा सकती है। तो इसके संदर्भ में राज्यपाल द्वारा पाँच वर्ष की अवधि पूर्ण होने पर से पहले ही विधानसभा का विघटन किया जा सकता है और राज्य विधानसभा का विघटन सामान्यतः मुख्यमंत्री की सलाह पर किया जाता है, परंतु मुख्यमंत्री की सलाह के बिना राज्यपाल स्वविवेक से विधानसभा का विघटन कर सकता है। इसके प्रमुख इम्पोर्टेंस है। फिर आता है कि विधानसभा के दो सत्रों के मध्य छह महीने का अंतराल होता है, अधिक अंतराल होता है जिसमें छह महीने से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। सामान्यतः विधानसभा में तीन सत्र चलते हैं, जिसमें आता है बजट सत्र, ग्रीष्मकालीन सत्र और शीतकालीन सत्र आता है। इसके अतिरिक्त राज्यपाल राज्य विधानसभा का विशेष सत्र भी आयोजित किया जाता है और विधानसभा के कार्यों के संचालन के लिए गणापूर्ति का होना आवश्यक होता है, जिसमें विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या एक बटे दस भाग होनी चाहिए और न्यूनतम संख्या दस निर्धारित की गई है। यह विधानसभा के कार्यकाल के संदर्भ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
अब आता है विधानसभा के अध्यक्ष है स्पीकर के बारे में कि विधानसभा का अध्यक्ष जो होता है उसका चुनाव विधानसभा के सदस्यों द्वारा सामान्य बहुमत से किया जाता है और अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष उसके दायित्वों का निर्वहन करता है। अब आता है कि विधानसभा के अध्यक्ष के कार्यों के बारे में देखते हैं कि विधानसभा का अध्यक्ष विधानसभा की बैठकों का संचालन करता है और सदन में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए विधानसभा के नियमों की व्याख्या के लिए नियमों की व्याख्या करने का अधिकार भी विधानसभा अध्यक्ष को ही प्राप्त होता है। सदन के नेता के परामर्श से वह सदन की कार्यवाही का क्रम निर्धारित करता है। विधानसभा का अध्यक्ष यह निर्णय लेता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं। विधानसभा अध्यक्ष सामान्यतः मतदान में भाग नहीं लेता है और परंतु किसी प्रस्ताव के पक्ष या विपक्ष में बराबर मत होने पर वह निर्णायक मत मत देता है। यह विधानसभा के अध्यक्ष से संबंधित है। अब आता है कि मध्य प्रदेश में विधानसभा अध्यक्ष के कार्यकाल के बारे में जानते हैं और उससे संबंधित कुछ विशिष्ट तथ्यों के बारे में भी जानते हैं कि मध्य प्रदेश में विधानसभा अध्यक्ष जो प्रथम रहे वह पंडित कुंजीलाल दुबे रहे। दोबारा, तिबारा एवं फर्स्ट फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीनों ही टाइम कुंजीलाल दुबे रहे, जिनका कार्यकाल 1956 से उन्नीस सौ सड़सठ तक का रहा। फिर आते हैं काशी प्रसाद पांडे, फिर चौबासवें नंबर पर तेजलाल टेमरे, छठवें नंबर पर गुलशेर अहमद तथा सातवें नंबर पर मुकुंद सखाराम, आठवें नंबर पर श्री यज्ञदत्त शर्मा, फिर नौवें नंबर पर रामकिशोर शुक्ल, दसवें नंबर पर राजेंद्र प्रसाद शुक्ला, ग्यारहवें नंबर पर प्रोफेसर ब्रजमोहन मिश्रा, बारहवें नंबर पर श्री श्रीनिवास तिवारी, चौदहवें नंबर पर श्री ईश्वरदास रोहिणी, पंद्रहवें नंबर पर आते हैं श्री ईश्वरदास रोहिणी, सोलहवें नंबर पर श्री सीता शरण शर्मा, सत्रहवें नंबर पर नर्मदा प्रसाद प्रजापति, अठारहवें नंबर पर जगदीश देवड़ा, उन्नीस नंबर पर रामेश्वर शर्मा और बीस नंबर पर श्री गिरीश गौतम आते हैं, जिनका कार्यकाल 22 फरवरी 2021 से वर्तमान तक का इनका कार्यकाल रहा है। अब आता है विधानसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष के बारे में इनके विशिष्ट तथ्यों को देखते हैं कि मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष पंडित कुंजीलाल दुबे थे, जिनका कार्यकाल सर्वाधिक लंबा रहा, जो 1956 से उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा और वह तीन बार विधानसभा के अध्यक्ष बने रहे। मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष जो रहे वह श्री विष्णु विनायक सरवटे रहे और जिनका सर्वाधिक कार्यकाल श्री भेरूलाल पाटीदार का था। तो भेरूलाल पाटीदार जो विधानसभा के उपाध्यक्ष रहे उनका सर्वाधिक कार्यकाल था और जो विधानसभा के अध्यक्ष है उनमें सर्वाधिक कार्यकाल पंडित कुंजी लाल दुबे का रहा। अब आता है कि प्रोटेम स्पीकर के बारे में कि प्रोटेम स्पीकर के संदर्भ में देखते हैं कि प्रोटेम स्पीकर जो होते हैं वह अस्थायी अध्यक्ष होते हैं। यह चुनाव के बाद प्रथम सत्र में नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाते हैं और स्थायी अध्यक्ष होने के साथ विधानसभा का संचालन करते हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर श्री काशी प्रसाद पांडे थे और विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर श्री दीपक सक्सेना नियुक्त किए गए थे।
तो है प्रोटेम स्पीकर के संदर्भ में। अब आता है विधानसभा भवन के संदर्भ में देखते हैं कि विधानसभा भवन में कि मध्य प्रदेश विधानसभा का भवन भोपाल के अरोहरा हिल्स में स्थित है। इसके पूर्व विधानसभा की जो बैठकें वर्ष 1909 में सुल्तान जहां बेगम द्वारा निर्मित मिंटो हॉल में होती थी और नवीन विधानसभा भवन का निर्माण 14 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को किया गया, जिसका उद्घाटन 3 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा के द्वारा किया गया। इस भवन का निर्माण या भवन का नाम इंदिरा गांधी विधानसभा भवन रखा गया, जिसके वास्तुकार चार्ल्स कोरिया थे। विधानसभा में प्रवेश द्वार पर जीवन वृक्ष नामक एक विशाल पेंटिंग का निर्मित की गई है, जिसमें प्रदेश के ऐतिहासिक स्थलों को प्रदर्शित किया गया और इसके मुख्य द्वार पर कुंडी की संरचना निर्मित है, जिसकी भित्तियों पर प्रसिद्ध चित्रकार जवगढ़ श्याम द्वारा चित्रांकन किया गया। इस नवीन विधानसभा भवन को वास्तुकला के क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध आगा खां अवार्ड प्राप्त हो चुका है। अब पढ़ते हैं मध्य प्रदेश विधानसभा की वर्तमान जो संरचना है उनके बारे में। इसमें सबसे पहले तो इसके कुल सदस्यों की संख्या देखते हैं। इसमें कुल सदस्यों की संख्या 231 है, जिसमें 230 निर्वाचित और एक नामांकित है। 230 निर्वाचित सदस्यों में सामान्यतः अनारक्षित जो पद है वह 148 है, जिसमें अनुसूचित जाति के लिए अनारक्षित पद तीन सौ पैंतीस है और अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस पद को आरक्षित किया गया। वर्तमान विधानसभा का जो क्रम है वह पंद्रहवां है। निर्वाचन अवधि के बारे में जानते हैं कि नवंबर दिसंबर 2018 में 75% मतदान हुआ तथा निर्वाचन परिणाम जो हुआ इसमें निर्वाचन परिणाम में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 114, भारतीय जनता पार्टी 109, बहुजन समाज पार्टी 2, जिसमें समाजवादी के और निर्दलीय के लिए 4, समाजवादी पार्टी के लिए एक सीट अलॉट की गई थी। अब आता है निर्वाचित सदस्यों के बारे में, जिसमें 230 निर्वाचित सदस्य थे, जिसमें पुरुष 209 और महिलाएं 21 रही। सरकार का गठन 17 दिसंबर 2018 को किया गया और पुनर्गठन 23 मार्च उन्नीस दो हज़ार बीस को किया गया था। वर्तमान में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, जो भारतीय जनता पार्टी से हैं, और नेता प्रतिपक्ष में डॉक्टर गोविंद सिंह, जो कांग्रेस के रहे। और उपचुनाव के बाद की स्थिति जो नवंबर 2020 में इसमें पार्टी भी भारतीय जनता पार्टी में 126, कांग्रेस में 96, बहुजन समाज पार्टी में 4, निर्दलीय में बहुजन समाज पार्टी में 2, निर्दलीय में 4 और समाजवादी पार्टी में 1 रही हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट टॉपिक आता है मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद के बारे में। अभी हमने राज्यपाल के बारे में पढ़ा, विधानसभा के बारे में पढ़ा। अब जानते हैं मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद के संदर्भ में क्या यहाँ का प्रारूप है कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के अंतर्गत राज्यपाल को सहायता या परामर्श देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के अंतर्गत राज्यपाल विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता को मुख्यमंत्री के पद पर नियुक्त करता है, फिर मुख्यमंत्री की सलाह से अन्य मंत्रियों की भी नियुक्ति करता है। मुख्यमंत्री राज्य की कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान और राज्य का निर्वाचित प्रमुख होता है। तो यह मंत्रियों के संदर्भ में अनुच्छेद एक सौ तिरसठ और एक सौ के अंतर्गत कहा गया है भारतीय संविधान के। अब आता है मंत्रियों के चयन के संदर्भ में। मंत्रियों का चयन इक्यानवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के अंतर्गत अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में प्रावधान किया गया है कि मंत्रिपरिषद में सदस्यों की संख्या निचले स्तर, जिसमें लोकसभा या राज्य विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए, परंतु राज्य में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की जो कुल संख्या है वह 12 से कम नहीं होगी। जो केंद्र में लोकसभा या विधानसभा में जो निर्धारित की गई है वह 15% या 15% और इसमें राज्यों में मुख्यमंत्रियों की जो संख्या है वह 12 से कम नहीं रहेगी। और वह किसमें के द्वारा यह प्रावधान किया गया है? इक्यानवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है। अब आता है मुख्यमंत्री एवं अन्य मंत्रियों की अर्हताओं के बारे में कि संविधान के अनुच्छेद में संविधान में मंत्रियों की अर्हताओं से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के क्लॉज 4 में दिए गए, जिसमें कहा गया है कि कोई भी मंत्री जो निरंतर छह माह तक राज्य के विधानमंडल का सदस्य नहीं है वो उस अवधि की समाप्ति पर मंत्री नहीं होगा। अब आता है कि मुख्यमंत्री और मंत्रियों की शपथ द्वारा मंत्रियों द्वारा जो शपथ दिलाई जाती है उसके संदर्भ में कि मंत्रियों किसी मंत्री द्वारा अपना पद ग्रहण करने से पहले राज्यपाल संविधान की तीसरी अनुसूची में दिए गई प्रारूप के अनुसार उसको अपने पद में कर्तव्य पालन और गोपनीयता की शपथ दिलाता है। मंत्रिपरिषद के गठन के संदर्भ में देखें कि राज्य मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की तीन श्रेणियां होती हैं, जिसमें पहली श्रेणी में आते हैं कैबिनेट मंत्री जो मंत्रिमंडल के सदस्य होते हैं, द्वितीय श्रेणी में राज्य मंत्री आते हैं और तृतीय श्रेणी में राज्य मंत्री जो स्वतंत्र प्रभार मंत्री के रूप में होते हैं, ये मंत्री आते हैं। चलिए तो जानते हैं कि कैबिनेट मंत्री के बारे में कि कैबिनेट मंत्री कौन होते हैं। कैबिनेट मंत्री सबसे महत्वपूर्ण मंत्री होते हैं क्योंकि कैबिनेट के द्वारा सामूहिक रूप से शासन की नीति का निर्धारण किया जाता है। और दूसरे नंबर पर आते हैं राज्य मंत्री जो कैबिनेट मंत्री के कार्यों में सहायता प्रदान करते हैं। और तीसरी श्रेणी में आते हैं राज्य मंत्री जो स्वतंत्र प्रभार मंत्री होते हैं, जो किसी कैबिनेट मंत्री के अधीन ना होकर स्वतंत्र रूप से किसी विभाग का दायित्व संभालते हैं। अब आता है कि मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल द्वारा एक जनजातीय कल्याण मंत्री भी नियुक्त करने का विशेष प्रावधान किया गया था। तो तीन परिषद तीन तरीके के मंत्रिपरिषद का गठन किया जाता है और इसमें चौथा तरीका एक राज्यपाल के द्वारा जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति की जाती है। अब आता है कि मंत्रियों के वेतन एवं भत्तों के बारे में देखें कि मुख्यमंत्री एवं अन्य मंत्रियों के वेतन एवं भत्ते राज्य के विधानमंडल द्वारा समय समय पर निर्धारित किए जाते हैं, किंतु संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के क्लॉज 5 के अंतर्गत जब तक राज्य का विधानमंडल इस संबंध में उपबंध नहीं करता है तब तक मंत्रियों के वेतन भत्ते दूसरी अनुसूची में किए गए प्रावधानों के अनुसार ही होंगे। अब आता है कि मंत्रिपरिषद के कार्यकाल के बारे में कि प्रायः मंत्रिपरिषद का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, परंतु विधानसभा में अपना बहुमत खोने के पश्चात मंत्रिपरिषद अपनी निर्धारित अवधि के पहले ही इसे विघटित हो सकती है।
अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ के अनुसार जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है तो मंत्रिपरिषद भंग हो जाती है और मुख्यमंत्री के अनुरोध पर ही राज्यपाल द्वारा मंत्रिपरिषद को भंग किया जाता है या राज्यपाल के या मंत्रिपरिषद के कार्यकाल के संदर्भ में। अब आता है कि मुख्यमंत्री के कार्य एवं शक्तियों को देखें कि मुख्यमंत्री राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के मध्य संवाद की एक कड़ी के रूप में कार्य करता है। मुख्यमंत्री की यह कर्तव्य कड़ी वह राज्य के प्रशासन एवं विधानसभा से संबंधित विषयों पर मंत्रिपरिषद पर दिए गए निर्णयों की सूचना राज्यपाल को दे दी जाती है। मुख्यमंत्री राज्य के महत्वपूर्ण अधिकारियों जैसे महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों, राज्य निर्वाचन आयोग आदि की नियुक्ति के संबंध में राज्यपाल को परामर्श देता है। मुख्यमंत्री राज्यपाल को विधानमंडल का सत्र आहूत करने, सत्रावसान करने और विधानसभा विघटित करने से संबंधित सलाह भी देता है। इसके संदर्भ में मुख्यमंत्री की प्रमुख कार्य एवं शक्तियां हैं। और भी शक्तियों में देखें कि मुख्यमंत्री के अपने मंत्रियों की विभागों का वितरण परिवर्तन करता है और मतभेद होने पर भी किसी भी मंत्री को त्यागपत्र देने के लिए कह सकता है अथवा राज्यपाल को सलाह देकर उसे बर्खास्त या पदमुक्त करने का भी परामर्श कर सकता है। यह मुख्यमंत्री की शक्तियां होती हैं। मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद एवं विधानमंडल की बैठक की अध्यक्षता करता है और वह सभी मंत्रियों को उनके कार्यों के सहयोग, निर्देश और मार्गदर्शन देता है, साथ ही उनके कार्यों का नियंत्रण भी करता है। इसके संदर्भ में ये प्रमुख पॉइंट है। अब आता है कि मुख्यमंत्रियों के कुछ विशिष्ट तथ्यों को जानें कि मुख्यमंत्रियों के जान बारे में कि मध्य प्रदेश में प्रथम मुख्यमंत्री श्री रविशंकर शुक्ल रहे हैं, जो एकमात्र मुख्यमंत्री थे जिनका कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई और राज्य के प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुश्री उमा भारती थी। कैलाशनाथ काटजू उड़ीसा और बंगाल के राज्यपाल भी रहे, जिसमें मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के कार्यकाल के मध्य प्रदेश से अलग होकर छत्तीसगढ़ राज्य को बनाया गया था दिग्विजय सिंह के काल में। मध्य प्रदेश के चार व्यक्ति जिसमें आते हैं जमुना देवी, वीरेंद्र कुमार सकलेचा, सुभानु सोलंकी, सुभाष यादव जो उप मुख्यमंत्री पद पर रहे और मध्य प्रदेश में प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कैलाश जोशी रहे हैं। मुख्यमंत्री के रूप में सबसे कम समय का कार्यकाल श्री अर्जुन सिंह का एक दिन का रहा और तथा श्री राजा नरेश चंद्र सिंह का कार्यकाल तेरह दिन का रहा, जो मध्य प्रदेश के प्रथम आदिवासी मुख्यमंत्री रहे। श्री अर्जुन सिंह के कार्यकाल में भोपाल गैस त्रासदी उन्नीस सौ चौरासी में तथा महिला दस्यु डकैत फूलन देवी के आत्मसमर्पण की घटना समर्पण की घटना घटित हुई थी। मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, जो सर्वाधिक लंबे समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं तथा वर्तमान में नेता प्रतिपक्ष जो है वह डॉक्टर गोविंद सिंह है, जो कि कांग्रेस से है। अब आता है नेता प्रतिपक्ष के बारे में कि नेता प्रतिपक्ष विपक्षी दल के नेता प्रमुख को नेता प्रतिपक्ष कहा जाता है। नेता प्रतिपक्ष के को सत्ता पक्ष की कार्यप्रणाली पर निगरानी रखता है तथा विधानसभा में सत्ता पक्ष की गतिविधियों पर भी प्रश्न करता है। नेता प्रतिपक्ष के संदर्भ में कि मध्य प्रदेश में प्रथम नेता प्रतिपक्ष श्री विश्वनाथ यादव राव तामस्कर थे और मध्य प्रदेश विधानसभा की प्रथम महिला नेता प्रतिपक्ष श्रीमती जमुना देवी रही हैं और वह उप मुख्यमंत्री भी रही हैं।
अब आता है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्रियों के कार्यकाल को देखते हैं और उनके एक क्रम को देखें कि मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री श्री रविशंकर शुक्ल रहे, दूसरे भगवत राव मंडलोई, तीसरे कैलाशनाथ काटजू, चौथे कैलाशनाथ काटजू तथा फिर आते हैं भगवत राव मंडलोई, फिर आते हैं द्वारका प्रसाद मिश्रा, पुनः द्वारका प्रसाद मिश्रा नियुक्त होते हैं, फिर आते हैं गोविंद नारायण सिंह, फिर राजा नरेंद्र सिंह, जिनका जिनका जो समय काल रहा वह तेरह दिन का। फिर आता है श्यामा चरण शुक्ल, प्रकाश चंद्र सेठी, प्रकाश चंद्र सेठी जो बारहवें नंबर पर पुनः, फिर आते हैं श्यामा चरण शुक्ल। फिर 1977 से उन्नीस सौ तीन चार उन्नीस सौ तीस चार उन्नीस सौ सतहत्तर से तेईस छः उन्नीस सौ सतहत्तर तक राष्ट्रपति शासन, जो कि पहला राष्ट्रपति शासन लगता है। फिर आता है कैलाश चंद्र जोशी, वीरेंद्र कुमार सकलेचा, फिर सुंदरलाल पटवा, फिर दूसरा राष्ट्रपति शासन लगता है 1980 में, जो 17 फरवरी 1980 से 19 जून 1980 तक इनका कार्यकाल है। फिर आता है अर्जुन से फिर मुख्यमंत्री रहे, फिर आते हैं अर्जुन से, फिर मोतीलाल वोरा, अर्जुन से मोतीलाल वोरा, श्यामाचरण शुक्ल, सुंदरलाल पटवा। फिर राष्ट्रपति शासन को उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ तिरानवे में लगाया गया। फिर आते हैं दिग्विजय सिंह, जिनके कार्यकाल में भोपाल जो मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ था। फिर आती है उमा भारती, जो कि पहली महिला उप मुख्य महिला मुख्यमंत्री रही। फिर आते हैं श्री बाबूलाल गौर, फिर शिवराज सिंह चौहान, फिर शिवराज सिंह चौहान, फिर शिवराज सिंह चौहान। फिर बीच में कुछ टाइम को जो सत्रह बारह से तेईस तीन दो हज़ार बीस तक, सत्रह बारह दो हज़ार अठारह से तेईस तीन दो हज़ार बीस तक मुख्यमंत्री कमलनाथ रहे। फिर पुनः शिवराज सिंह चौहान जो तेईस तीन दो हज़ार बीस को पद पर नियुक्त हुए और अभी भी पदासीन हैं। अब आते हैं कि मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन जो लगा है तीन बार लगा है, जिसमें पहला राष्ट्रपति शासन वर्ष 1977 में लगा, दो तीस चार उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस छः उन्नीस सौ सतहत्तर तक रहा। दूसरा राष्ट्रपति शासन 1980 में लगा, जो अठारह दो उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ आठ छः उन्नीस सौ अस्सी तक रहा। तीसरा राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ बानवे में लगा, जो सोलह बारह उन्नीस सौ बानवे से छः बारह उन्नीस सौ तिरानवे तक रहा। अब पढ़ते हैं मध्य प्रदेश के तीसरे अंग मध्य प्रदेश की राज्य न्यायपालिका के बारे में। मध्य प्रदेश की न्यायपालिका के बारे में सबसे पहले तो जानते हैं कि मध्य प्रदेश भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 के अंतर्गत प्रत्येक राज्य में उच्च न्यायालय की स्थापना सुनिश्चित करने का प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 215 के अंतर्गत उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होता है जिसके निर्णय आधिकारिक माने जाते हैं और उसके आधार पर अधीनस्थ न्यायालय अपना निर्णय देती है। अनुच्छेद 227 के अंतर्गत उच्च न्यायालय को अधीनस्थ न्यायालयों के अधीक्षण की शक्ति भी प्राप्त है, जिसके अंतर्गत एक राज्य के रूप में मध्य प्रदेश के गठन के पूर्व मध्य प्रदेश का न्यायालय 2 जनवरी 1936 को भारत शासन अधिनियम 1935 की धारा 108 के अंतर्गत नागपुर में स्थापित किया गया और वर्ष 1956 में जबलपुर को स्थानांतरित कर दिया गया। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ के भवन का निर्माण राजा गोकुलदास ने उन्नीस सौ नवासी में करवाया था और जिसके वास्तुकार हेनरी इरविन भी रहे थे। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ जो है वह जबलपुर में, उसकी दो अन्य खंडपीठ छब्बीस अट्ठाईस नवंबर उन्नीस सौ अड़सठ में इंदौर और ग्वालियर में स्थापित की गई थी। तीसरी खंडपीठ भोपाल में प्रस्तावित और मध्य प्रदेश में उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की जो संख्या है वह टोटल छत्तीस है। अब आता है मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के बारे में, जिसमें पहले आते हैं एम हिदायतुल्ला, फिर G B Bhatt, G P Bhatt, P B Dixit, Vishambhar Dayal, P K Tare, Shivdayal और श्री ए पी सेन। फिर आते हैं जी पी सिंह, फिर doctor Shri G L Ojha, G L Ojha, G S Verma, N D Ojha, G G Sahni, L K S K Ojha, U L Bhatt, A K Mathur, Bhavani Singh, Shri Kumar Rajaratnam. फिर आते हैं Shri R B Ravindran, A K Patnaik, R S R Alam, Sharad Arvind Lobinde Bobde, Shri Ajay Khanwilkar, Hemant Gupta, Shri S K Seth, Shri Ravishankar Jha, Sanjay Yadav, Shri Ajay Kumar Mittal, Shri Sanjay Yadav, Shri Mohammad Rafiq और श्री श्री रवि मालीमथ, जो चौदह दस दो हज़ार इक्कीस से वर्तमान तक मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हैं। अब आता है कि उच्च न्यायालय के बारे में विशिष्ट तथ्यों को देखते हैं कि मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में प्रथम मुख्य न्यायाधीश इसके न्यायमूर्ति श्री एम हिदायतुल्ला रहे, जिन्हें सर्वोच्च न्यायालय के ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश भी बनने का गौरव प्राप्त हुआ है और यह मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश भी रहे हैं। फिर आता है मध्य प्रदेश की उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश जो रही वह सरोजनी सक्सेना थी और मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश में श्री रवि मालीमथ आते हैं। इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट में देखते हैं कि पहले जो मुख्य न्यायाधीश हैं वह एम हिदायतुल्ला रहे, जिनका कार्यकाल एक ग्यारह उन्नीस सौ छप्पन से बारह बारह उन्नीस सौ बावन तक रहा तथा इन्होंने इन्हें ग्यारहवीं मुख्य न्यायाधीश बनने का भी और प्रथम मुस्लिम न्यायाधीश बनने का भी गौरव प्राप्त हुआ है। मध्य प्रदेश की उच्च न्यायालय की जो प्रथम महिला न्यायाधीश रही हैं वह सरोजनी सक्सेना है और वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश रवि मालीमथ है। तो यह न्यायाधीशों के संदर्भ में कुछ विशिष्ट तथ्य हैं। आप जानते हैं जिला न्यायालय के बारे में कि अनुच्छेद 233 के अंतर्गत उच्च न्यायालय के अधीनस्थ जिला न्यायालयों की स्थापना का प्रावधान किया गया। अधीनस्थ न्यायालयों से संबंधित प्रावधान संविधान के भाग छह में अनुच्छेद अध्याय छह के भाग छह में अध्याय छह के अंतर्गत दो अनुच्छेद 233 से 237 में दिए गए हैं। इसके अंतर्गत जिला न्यायाधीश जब आपराधिक मामले पर विचार करता है तो उसे सत्र न्यायाधीश है और उसे सिविल मामले पर विचार करते समय वह जिला न्यायाधीश कहलाता है। इसी कारण इसे जिला एवं सत्र न्यायाधीश भी कहते हैं। विशेष न्यायालय के संदर्भ में वर्ष उन्नीस सौ नवासी में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण निवारण अधिनियम के अंतर्गत प्रत्येक जिला न्यायालय में एक विशेष न्यायालय का भी गठन किया गया था। इसके अंतर्गत एक राजस्व न्यायालय और फास्ट ट्रैक न्यायालय, श्रम एवं परिवार कल्याण न्यायालय का स्थापना की गई।
राजस्व न्यायालय के अंतर्गत वर्ष उन्नीस सौ नवासी में वर्ष राजस्व न्यायालय के अंतर्गत राजस्व संबंधी दीवानी प्रकरण के लिए के लिए जो ग्वालियर जिले में राजस्व मंडल के द्वारा गठन किया गया। और वर्ष 2011 में मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता उन्नीस सौ उनसठ में संशोधन के उपरांत राजस्व निगरानी एवं सुनवाई के समस्त अधिकार प्रदान किए गए। फास्ट ट्रैक न्यायालय के संदर्भ में कि आपराधिक मामले के त्वरित रूप से निपटने के लिए ग्यारहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर फास्ट ट्रैक न्यायालय की स्थापना 1 अप्रैल 2000 में की गई। इसी के साथ ही श्रम एवं परिवार कल्याण परिवार न्यायालय की भी स्थापना की गई, जिसमें मध्य प्रदेश के औद्योगिक अधिनियम 1960 के अंतर्गत 25 श्रम न्यायालय तथा कुटुंब न्यायालय अधिनियम 1935 के अंतर्गत सभी संभागीय मुख्यालयों में परिवार न्यायालयों की स्थापना की गई। यहाँ पर न्यायालय से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। आज की क्लास यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। आज और नेक्स्ट क्लास में हम इसके प्रशासनिक संरचना को देखते हैं और इसके साथ ही जितने भी मध्य प्रदेश के प्रमुख आयोग हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो आज की क्लास के अंतर्गत जो हमारा इसका पहला पार्ट रहेगा, इसके अंतर्गत हमने मध्य प्रदेश की राजनीतिक स्थिति के बारे में पढ़ा। राजनीतिक स्थिति के साथ वर्तमान मध्य प्रदेश के गठन के संदर्भ में पढ़ा। वर्तमान मध्य प्रदेश के गठन के साथ साथ हमने इसके बारे में इसके भाग का खा गा खा गा और भोपाल रियासतों के बारे में, राज्यपाल के संदर्भ में जो राज्य विधानमंडल के प्रमुख हैं उनके बारे में पढ़ा। अभी तक हमने जो राज्य विधायिका रही है उसमें राज्यपाल और विधानसभा के पोर्शन को कंप्लीट किया हुआ है। राज्य की कार्यपालिका में मुख्यमंत्री व मंत्रिपरिषद को कंप्लीट कर लिया है। अब प्रशासनिक अधिकारियों के बारे में कंप्लीट करेंगे और राज्य की न्यायपालिका के बारे में उच्च न्यायालय और अधीनस्थ न्यायालय के बारे में पढ़ा। तो नेक्स्ट क्लास में प्रशासनिक अधिकारी, स्थानीय स्वशासन, संसद में राज्य का प्रतिनिधित्व और प्रमुख आयोगों के बारे में पढ़ेंगे। और भी इसी तरीके से क्लास को कंटिन्यू करने के लिए वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।